हेलो गाइस, मेरा नाम है रोहित और अगर आप लोग rapidworkers वेबसाइट में काम करना चाहते हो तो ये video आज का आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है यार। प्लीज़ इस video को पूरा देखना, बिल्कुल मिस मत करना, ठीक है। तो आपको पूरी डिटेल बताने वाला हूँ, वेबसाइट रियल है या फेक है, कैसे आपको अकाउंट क्रिएट करना है और कितना आप लोग यहाँ से अर्निंग कर सकते हो, ठीक है। तो गाइस अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आपके लिए मैं अर्निंग से रिलेटेड ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर देना ताकि video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अब आ जाते हैं अपनी वेबसाइट में। तो यहाँ पर मैंने खोल रखी है वेबसाइट, आप देख सकते हो मोबाइल में। तो rapidworkers डॉट कॉम इसका यू आर एल है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अकाउंट क्रिएट करना होता है इस वेबसाइट में, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा, बट उससे पहले कुछ इसके रूल्स हैं जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। एंड ये रूल्स मेरे को सबसे बेकार चीज़ लगती है, बता देता हूँ। तो देखो यहाँ पर इनके रूल्स जो हैं वो ये कहते हैं कि ना आपको एक से ज़्यादा अकाउंट क्रिएट नहीं करना है इस वेबसाइट में, ठीक है। अगर आप करते हो तो आपका अकाउंट बैन हो जाएगा। यहाँ पे मैंने यही गलती की थी और इसी की वजह से अभी मेरा अकाउंट इस वेबसाइट में बैन है एंड नया अकाउंट भी नहीं बना सकते, ये भी एक प्रॉब्लम है, ठीक है। अगर आपका अकाउंट एक बार डिलीट हो गया तो आप दूसरी बार अकाउंट क्रिएट नहीं कर सकते, एक ही बार कर सकते हो। तो अगर आप लोग अकाउंट क्रिएट कर रहे हो तो एक ही बार करना, दो अकाउंट क्रिएट गलती से भी मत करना, नहीं तो आपके अकाउंट सस्पेंड हो जाएंगे और आप दूसरी बार अकाउंट भी क्रिएट यहाँ पे नहीं कर सकते, ठीक है। तो अभी यहाँ पर आप लोगों को साइन अप पे क्लिक करना है क्योंकि हम यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करने वाले हैं। तो साइन अप नाउ पे क्लिक करना है एंड मैं क्रिएट तो करके नहीं दिखा सकता क्योंकि मेरा अकाउंट बैन हो चुका है एंड मैं अभी फिर से अकाउंट क्रिएट भी नहीं कर सकता। तो इसके कुछ रूल्स आपको बता देता हूँ जो आपको फॉलो करने होंगे। आप video को देखते रहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट video है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है यूजिंग वीपीएन और other type of masking IP software. तो ये सब चीज़ यहाँ पे अलाउड नहीं है, वो सारी रेड, अ, इंक से लिखी हुई है, यहाँ पे आप देख सकते हो। Two multiple accounts with the same IP और यूजिंग शेयर्ड पब्लिक वाईफाई। तो यहाँ पे ये भी अलाउड नहीं है कि अगर आप दो अकाउंट यूज़ कर रहे हो एक ही डिवाइस से तो आपका अकाउंट बैन हो जाएगा, ठीक है। और same IP used with other accounts to do tasks, तो यहाँ पर आईपी एड्रेस भी अगर आप सेम यूज़ करते हो तो आपका अकाउंट बैन हो जाएगा। ये हो गया तीसरा रूल। और चौथा ये है कि doing other country jobs that you are not from, मतलब कि यहाँ पे आपको सिर्फ इंडिया की ही टास्क कंप्लीट करनी है अगर आप इंडिया से हो तो, और कोई अगर आप करते हो तो आपका अकाउंट यहाँ पे बैन हो जाएगा, ठीक है। ये भी प्रॉब्लम है। इंटरनेशनल और इंडिया के टास्क ही कंप्लीट करने हैं, और कोई करते हो तो उसमें भी अकाउंट बैन हो जाएगा। तो इतने खतरनाक इनके रूल्स हैं, आपका अकाउंट बैन ही हो जाएगा। तो मेरे को इससे सही वेबसाइट लगती है पीको वर्कर्स और स्प्राउट गिग्स डॉट कॉम।
दोनों एक ही है। तो उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना रखी है, आई बटन में लिंक मिल जाएगा, अगर हो सके तो यार उसको यूज़ करो भाई, वो इससे ज़्यादा बेटर है। बट फिर भी अगर आप लोग एक्स्ट्रा अर्निंग करना चाहते हो तो इस वेबसाइट को भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अकाउंट क्रिएट करना बहुत ही आसान है, साइन अप नाउ में क्लिक करना है, name, email ID, password, country select कर लेना है, I am not a robot पे टिक करके साइन अप पे क्लिक कर देना है। क्रिएट माय अकाउंट में आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। छोटा सा प्रोसेस है, पहले भी कई बार बता चुका हूँ। और फिर सिर्फ ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करना है और आपके टास्क यहाँ पे दिखाई देंगे जिनको आपको कंप्लीट करना है। तो उसके लिए काफ़ी सारे ट्यूटोरियल अवेलेबल है यूट्यूब में, आप देख सकते हो कि कैसे टास्क कंप्लीट करना है, ठीक है। बाकी इससे अच्छी वेबसाइट है स्प्राउट गिग्स डॉट कॉम, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर ज्वाइन करना है तो वो करो, वहाँ पे आपको अर्निंग भी ज़्यादा मिलेगी, प्लस गाइस वहाँ पे ये सब फालतू रूल्स भी नहीं है, ठीक है। तो ये वेबसाइट की सबसे बुरी बात ये लगती है कि इन्होंने काफ़ी ज़्यादा रूल्स रखे हुए हैं यहाँ पे, ठीक है। बाकी आपके ऊपर है, अगर काम करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मेरी तरफ से तो ठीक ही वेबसाइट है, बट इनके रूल्स काफ़ी बेकार है, ठीक है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ यार लाइक करो, चैनल को कर दो सब्सक्राइब, क्योंकि आपके लिए मैं ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ।